कानून विवस्था को दुरुस्त रखने को लेकर पुलिस अधीचक आर्पी सिंग खुद दल बल के साथ फील्ड पर निकल रहे हैं बावजूद इसके दबंगों में खाकी का तनिक भी खौफ नजर नहीं आ रहा इसका ताजा उधार सहर में कचहरी के निकट सरे साम ठेला लगाने वाले सक्स पर चाकू से हमला करने की वारदात है दरसल सहर के महला लोनियन पुर्वा निवासी मनोज कुमार पुत्र राम लोटन कचहरी के गेट नंबर 3 पर दोसा का ठेला लगाता है मनोज के मुताविक रवीवार की देर साम करीब साड़े निवासी उसके पास सिर्फ चार डोसा बचे हुए थे और चार कस्तमर पहले से खड़े थे जिनका ओरडर वा तयार कर रहा था इसी बीच तामजेन गंज निवासी राजू वहाँ पर पहुँचा और दोसा मांगा जब मनोज ने दोसा खप मोने की बात कही तो वा भड़क गया आरोप है कि राजू ने चाकू से उस पर हमला कर दिया हमले में वा घायल भी हुआ सहर के बीच में सरे साम इस दोसाहिक वारदास से हरकम मच गया पीड़ित ने घटना की तहरीर कोटवाली पुलिस को दी आरोप है कि पुलिस ने 24 घंटे बाद मामले में कोई भी कारवाई नहीं की अब दिश्नोंजाओ मिंसम्हिए भी एक उतने टाइंप जदा थी क्योम मटेदल हमारे पास खतम हो गया तब तक गाजू जो एलर्ज जो है हमारे पास आए और उनने बोला कि दूसा प्लाव से utip बनां के तो हमारे पास माल बिलना आहीं था तो मैं इसलिए मना कर दिया और मना करने के बाददुने के द लूम झायोड़ है सारे सब फेक दिये जमीन में जब फेक दिया तब भी हम नहीं कुछ बोले कि हमको जगडा ना होने पाए लड़ाई ना कर पाएं या कोई विवाद ना बढ़ पाए आगे को तब भी हम सांते ही रहे तब उन्होंने मेरे गले पे चाकू लगा दिया उफा कर तेरा प्याज का आपने किसके राखना पड़तर मैंने दे दिया है कुछ वाली में और डाक्ट्री रिपोर्ट भी करा लिए हमने और अभी कोई कार्णवाई उचीत नहीं हो पाई है क्या नम है आपको हमारा नम अनुश कुमार है